बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। International Islamic University Islamabad School Sahiwal Campus online lectures में खुशामदीद है। उर्दू जमात रिसेप्शन लेक्चर नंबर तेरह, हर्फ काफ गाफ, सफ़ा नंबर उनतीस तीस। जी प्यारे बच्चों, आज का हमारा उन्वान है हर्फ काफ और गाफ। ठीक है, आज हम काफ और गाफ की ट्रेसिंग करेंगे और लिखाई करेंगे। ठीक है, अपनी जमात के काम की कॉपी पे। सबसे पहले नया काम शुरू करने से पहले हम पिछले तमाम उन्वानात की दोहराई करेंगे। आप मेरे साथ उसकी दोहराई पढ़ेंगे। ठीक है बच्चों? जी, सबसे पहले आप देख सकते हो ये कौन सा हर्फ आया है आपके। अलिफ अंगूर, बे बारिश, आपने मेरे साथ इसकी पढ़ाई करनी है। ठीक है, पे पतंग, ते तराजू, ते टोपी, से समर, जिम जहाज, चे चिड़िया, हे हुजाम, खे खरगोश, दाल दवा, डाल डाकिया, जाल ज़खीरा, रे रेलगाड़ी, रे पहाड़, जे ज़ुबान, ये ज़ाला बारी। अगला हम देखते हैं अब सीन सांप, शीन शहद, साद साबुन, ज़ाद ज़ईफ़, तोय तोता, ज़ोय ज़रूफ़, ऐन अमारत, गैन गायब, फे फीता, काफ कैंची। जी बच्चों, हमने पिछले उन्वान लेक्चर में उन्वान किया था फ़े और काफ। फ़े और काफ तक हमने दोहराई कर ली है। अब हम आ, आगे वाले दो उन्वानात के आज पढ़ाई करेंगे और उनकी लिखाई करेंगे। ठीक है, आगे आज का हमारा उन्वान है काफ और गाफ। ठीक है, सबसे पहले हम काफ की पहचान और ज़ख़ीरा अल्फाज देखेंगे। जी, सबसे पहले आप देखेंगे आप काफ कैसे बनाएंगे। ये तो बनाना बहुत आसान है।
मैं आपको बताऊं कैसे बनाना है। आप बे बनाते हो ना, जैसे बे बनाई थी हमने, बे बारिश वाला बे बनाया था जी, ऐसे ही आपने बे बनाकर पहले दो उंगलियों को मेरे साथ जोड़ें जी। सबसे पहले आप बे बनाएं, अपनी बुक के ऊपर ही आप बे बना लें अपनी दो फिंगर्स के साथ बे बनाएं। बे बनाकर जहाँ से आपने बे बनानी शुरू की थी वहाँ पे आप एक छोटा बड़ा सा एक ऐसे डंडा लगा देंगे। डंडा का डंडे का साइज़ आप बड़ा नहीं बनाएंगे, जितना साइज़ आपकी टीचर ने बनाया हुआ है उतना ही आप बनाएंगे, ठीक है। अब हम देखते हैं काफ से कौन कौन सी अशिया बनती हैं। जी, काफ केला। केला कौन खाता है? आपको केला अच्छा लगता है? जी, मुझे तो बहुत अच्छा लगता है केला। जी, काफ केला, काफ किताब, काफ कुर्सी, काफ कश्ती। चलें एक बार दोबारा से इसकी पढ़ाई करें। काफ केला, काफ किताब, काफ कुर्सी, काफ कश्ती। सबने पढ़ाई कर ली है? शाबाश। अब हम देखते हैं अगले हर्फ की। अगला जो हमारा लफ्ज़ था वो कौन सा था? गाफ की पहचान और ज़ख़ीरा अल्फाज। अब हम देखेंगे गाफ कैसे बनाना है और इसके ज़ख़ीरा अल्फाज की आप मेरे साथ पढ़ाई करेंगे। जी, सबसे पहले आप देखें गाफ हमने कैसे बनाना है। गाफ भी आपने जैसे काफ बनाया था वैसे ही आप गाफ बनाएंगे। पहले अपनी दो उंगलियों को जोड़ें। जी, सबसे पहले आपने बे बनानी है। बे बनाकर ऊपर एक डंडा लगा दें, वो तो बन गया हमारा काफ। लेकिन अब हमने गाफ बनाना है, तो गाफ बनाने के लिए जब हम इसके ऊपर एक और डंडा लगा देंगे तो ये बन जाएगा गाफ। क्या बन जाएगा? गाफ। अब हम देखते हैं गाफ से बनने वाली अशिया। जी, सबसे पहले कौन सी है ये अशिया आई है? गाफ गेंद। क्या है? गाफ गेंद, गाफ गुड़िया, गाफ गाय, गाफ गाजर। चले मेरे साथ दोबारा से इसकी पढ़ाई करें। गाफ गेंद, गाफ गुड़िया, गाफ गाय, गाफ गाजर। ठीक है, आप सबने मेरे साथ इसकी पढ़ाई कर ली है। अब हम देखते हैं अगला काम हमारा।
काम शुरू करने से पहले आपके पास किताब सुनिए, पढ़िए और रंग भरिए, उर्दू जमात का काम की कॉपी और इमदादी अशिया, पेंसिल, रबर, शॉर्पनर का होना ज़रूरी है। सबक को ध्यान से सुनिए और कॉपी पे काम करें। जी बच्चों, अब हमने करना है कॉपी पे काम, ठीक है? कॉपी पे काम करने से पहले आपके पास आपकी कॉपी, आपकी किताब सुनिए, पढ़िए और रंग भरिए और आपके पास आपकी पेंसिल, रबर, शॉर्पनर का होना बहुत ज़रूरी है, ठीक है? अगर आपके पास पेंसिल शॉप होगी तो आपका काम अच्छा होगा, ठीक है ना? ऐसे ही होता है ना, जब हम क्लास में भी काम करते हैं तो टीचर आपको पेंसिल शॉर्प करके देती हैं। ऐसे ही आपने घर पे भी अब जब आप काम कर रहे हैं तो आपने अपनी पेंसिल को शार्प करके काम करना है, ठीक है? सबक को ध्यान से सुनिए मेरे साथ साथ और आपने मेरे साथ का काम करना है, ठीक है? आपने सबक को अच्छे अच्छे से मेरे साथ पढ़ाई भी करनी है और उसके साथ में लिखाई भी करनी है। जी, अब आप सब तैयार हो मेरे साथ कॉपी पे काम करने के लिए? शाबाश। चलें अब हम कॉपी पे काम करते हैं। जी, सबसे पहले अपनी कॉपी खोलें। कॉपी पे आपने वो सफ़ा खोलना है जिस पे काफ की लिखाई लिखी हुई है, ठीक है? उस पे देखें आपकी दिन और तारीख लिखी हुई है, जिस दिन और तारीख पे आप काम कर रहे हैं, और आपका उन्वान भी लिखा हुआ है। और आज का हमारा उन्वान क्या है? हर्फ काफ। क्या है आज का हमारा उन्वान? हर्फ काफ। जी, सबसे पहले आप देखें काफ हमने कैसे बनाना है। आपको टीचर ने पीछे भी बताया है आपने काफ कैसे बनाना है। अब आपने अपनी कॉपी पे लिखना है, ठीक है? जी, सबसे पहले काफ की आप नुक्तों वाली ट्रेसिंग करेंगे। नुक्तों वाली ट्रेसिंग कैसे करते हैं, कोई एक स्टूडेंट मुझे बताए। जी, सबसे पहले हम पहले नुक्ते पे अपनी पेंसिल का लेड रखेंगे और उस नुक्ते से आगे अगले अगले नुक्ते से मिला, नुक्ते से नुक्ता मिलाकर हम हर्फ को मुकम्मल करेंगे। उसके बाद आपने काफ के ऊपर वाले डंडे की ट्रेसिंग करनी है, उसके भी आपने नुक्ते से नुक्ता मिलाकर उसकी ट्रेसिंग करनी है आपने। जल्दी से अब आप मेरे साथ इसकी ट्रेसिंग करें, अच्छी अच्छी सी करनी है। आपकी कोई भी लाइन आपकी लफ्ज़ से बाहर नहीं होनी चाहिए पेंसिल की, ठीक है? नुक्ते से नुक्ता मिला के आपने ट्रेसिंग करनी है अच्छे से। जी, सबकी ट्रेसिंग हो गई है, शाबाश। अब हम देखते हैं, आप देखें आपकी कॉपी पे ही नीचे काफ की एक नुक्ते पे अब आपने लिखाई करनी है, ठीक है? ये देखें आपकी स्क्रीन पे सबसे पहले तो ये बे बनी हुई आई है। बे बे तो आप थोड़ा सा नीचे से, दोनों साइड आप बराबर बनाते हो ना, इसकी एक साइड आपने नीचे से छोटी बनानी है, ठीक है? सबसे पहले आप अपनी पेंसिल का लेड रखें नुक्ते के ऊपर, नुक्ते के ऊपर से पहले ऐसे बे बनाएं, उसके बाद ऐसे एक उसके ऊपर डंडा लगा दें, तो आपका ये क्या बन जाएगा, हर्फ काफ।
सबका बन गया है आपका काफ? जी, अब आगे बनाएं। ऐसे ही अब आपने अगला हर्फ भी लिखना है, हर्फ काफ। जैसे पहला बनाया है वैसे ही आप तमाम नुक्तों पे हर्फ काफ लिखें जल्दी से। अपने वीडियो को थोड़ी देर के लिए पॉज कर लें और अपने कॉपी के इस सफ़े को मुकम्मल कर लें। शाबाश। अब हम देखते हैं अगला काम। अगला सफ़ा खोलें। अगले सफ़े पे भी आपकी दिन और तारीख लिखी हुई है, जिस दिन और तारीख पे आप काम कर रहे हैं, और आपका उन्वान भी लिखा हुआ है। आपका उन्वान है हर्फ गाफ। ठीक है, हर्फ गाफ। जी, हर्फ गाफ से क्या बनती है? ये क्या आ गई है? प्यारी सी गुड़िया आई है ये तो। गाफ गुड़िया हमने पढ़ा था ना अभी। जी, अब गाफ देखिए कैसे बनाना है आपने। ये तो काफ बन गया है, हमने तो गाफ बनाना था ना। जी, काफ गाफ बनाने के लिए पहले हम काफ बनाएंगे। काफ बनाएंगे, बे बनाकर ऊपर एक डंडा और एक ऊपर और डंडा लगा देंगे तो ये क्या बन जाएगा? गाफ। शाबाश। रिसेप्शन स्टूडेंट्स, आपको समझ आ गई है गाफ कैसे बनाना है? जी, अब सबसे पहले देखें आपकी कॉपी पे नुक्तों वाली ट्रेसिंग की हुई है। सबसे पहले आप गाफ की नुक्तों वाली ट्रेसिंग करें। नुक्ते से नुक्ता मिलाकर फिर हम इसकी ट्रेसिंग करते हैं। ठीक है, जल्दी से ट्रेसिंग करें और ऊपर उसके डंडे के ऊपर भी आपने ट्रेसिंग करनी है। आपने, आप देखो गाफ के जो आपने डंडे बनाने हैं ना, उन दोनों का साइज़ एक जैसा नहीं होगा। एक डंडे का साइज़ आपका बड़ा होगा और एक का साइज़ आपका छोटा होगा। ठीक है, अब हम करेंगे गाफ को एक नुक्ते पे लिखेंगे। जी, ऐसे ही आप पहले गाफ बनाएं एक नुक्ते से शुरू करके, फिर उसके बाद एक ऊपर छोटा सा डंडा लगा दें तो ये क्या बन जाएगा? हर्फ गाफ। क्या बन जाएगा? हर्फ गाफ। जल्दी से मुकम्मल करें, तमाम नुक्तों पे लिखें हर्फ गाफ। ऐसे ही बनाना है जैसे आपकी कॉपी पे बना हुआ है। ठीक है स्टूडेंट्स, शाबाश, सबका काम ये हो गया है। अब हम देखते हैं घर का काम। जी, घर का काम आपका है हर्फ काफ घाफ की ट्रेसिंग और लिखाई कॉपी पे करें। ये आपने काम मेरे साथ कर लिया है मुकम्मल। इसके बाद आपने जो काम करना है और किताब के सफ़ा नंबर उनतीस और तीस में रंग भरिए। जी, सफ़ा नंबर उनतीस और तीस में जो तस्वीरें दी हुई हैं उन तस्वीर तस्वीर में आपने रंग भरने हैं और रंग आप अच्छे अच्छे से भरोगे, कोई भी आपका रंग लाइन से बाहर नहीं होगा। अच्छे अच्छे से आपने रंग भरने हैं। ठीक है, आप सबको आज का हमारा काम समझ आ गया है। आज हमने क्या काम किया था? हर्फ काफ और हर्फ गाफ। जी बच्चों, लेक्चर का हमारा इख्तिताम हुआ। अल्लाह हाफिज़।